Students, welcome to my channel on Innovate Tanu. So आज मैं करने वाली हूँ आपको DSSSB का प्रिपरेशन की स्टार्टिंग, जो कि हम करने वाले हैं बायो के चैप्टर से। अदरवाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, जो कि टॉपिक आज का मैं लेने वाली हूँ यहाँ पे न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन जो कि आप जानते हो कि क्या होता है, the food हम लोग जो खाते हैं तो उसको किस तरीके से हम यूटिलाइज कर रहे हैं अपनी बॉडी में, उसके बारे में पढ़ना। मेनली यहाँ पे हम चलेंगे, बात करेंगे टू टाइप्स के होते हैं न्यूट्रिशन। एक होता है autotrophic nutrition and the second one is the heterotrophic nutrition. ये आपके एनसीईआरटी बुक का भी टॉपिक है, ठीक है। So autotrophic and heterotrophic two types of nutrition होते हैं। एंड जब हम बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक की, autotrophic means it makes us food by its own self, मतलब कि खुद से बनाने वाले। For example, for example plants हो गए एंड कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो कि अपना खाना खुद से बनाते हैं, they make their food, they make their own food, ठीक है। बट हम
हाँ, हेटेरोट्रॉफिक में सबसे पहले जो आपका आएगा वो आएगा saprophytic. Saprophytic is a type of nutrition जो कि आपका लेता है डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म से। नेक्स्ट आएगा आपका पैरासिटिक न्यूट्रिशन एंड जो लास्ट आपका आता है वो आता है यहाँ पे होलोजोइक न्यूट्रिशन। तो ये तीन तरीके के न्यूट्रिशन आएँगे आपके ऑटोट्रॉफिक में। अगर हम सैप्रोफिटिक की यहाँ पे बात करते हैं तो सैप्रोफिटिक में आता है डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म से लेने वाला। एंड होलोजोइक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपका DSSSB में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी पूछा गया है कि होलोजोइक न्यूट्रिशन का एक एग्जाम्पल बताने के लिए, तो ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट में। एंड सैप्रोफिटिक का यहाँ पे हो जाएगा एग्जाम्पल मशरूम। सो मशरूम एक एग्जाम्पल है जो कि सैप्रोफिटिक का है, जो कि dead and decaying micro organism से अपना खाना लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें तो यहाँ पे होलोजोइक का एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे बता भी रही हूँ, जो होता है अमीबा। अमीबा जो कि आपका 2017 में I think paper हुआ था, उसमें भी आया हुआ है। नेक्स्ट is parasitic. Parasitic में आता है प्लाज्मोडियम, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल। इसके बाद आता है लीच एंड कैस्केटा।
आते हैं, मैंने आपको अभी बताया प्लाज्मोडियम हो गया, लीच हो गया, आपकी सेवन की बुक में भी दिया हुआ है पैरासिटिक का एक एग्जाम्पल जो कि होता है कैस्केटा, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट हम देखते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन होता क्या है। होलोजोइक न्यूट्रिशन एक किस तरीके का न्यूट्रिशन है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं होलोजोइक को काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हुए यहाँ पे बता रही हूँ। होलोजोइक न्यूट्रिशन, होलोजोइक न्यूट्रिशन जैसे कि हम कोई भी खाने को इंजेस्ट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल इसको फाइव प्रोसेस में डिवाइड करते हैं, ingestion, next process is digestion, next third one is, uh, absorption, इसके बाद आता है आपका फोर्थ नंबर पे जो कि होता है एसिमिलेशन, जैसे कि हम लोगों में प्रोसेस होती है। Okay, fifth last and last होता है इजेशन। तो ये फाइव प्रोसेसेस हम लोग को पूरे न्यूट्रिशन में पढ़नी है, बट यहाँ पे हम वन बाय वन हर एक प्रोसेस को देखेंगे। सबसे पहले हम अगर इंजेशन की बात करें तो ये सबसे ज्यादा शॉर्टेस्ट प्रोसेस होती है। सब, अ, सारे प्रोसेसेस में से सबसे छोटी प्रोसेस जो होती है इंजेशन की होती है। इसके बाद सबसे लॉन्गेस्ट प्रोसेस जो होती है that is the digestion is the longest process. तो डाइजेशन जो होता है वो लॉन्गेस्ट प्रोसेस है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे वन बाय वन, एक तो बात करेंगे इंजेशन मतलब होता है the intaking of food by an organism. जो हम अपना खाना लेते हैं, जो हम अपना खाना खाते हैं, बस उतना ही, उतना ही क्या होता है, the process of intaking food is known as, हम जो खाना खा रहे हैं उसी को कहते हैं इंजेशन, इंजेस्ट कर लेना। ठीक है, तो हमारा मेन जो फोकस रहेगा वो स्टार्ट होगा हमारा यहाँ पे डाइजेशन से। तो हम चीजें स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पे डाइजेशन से, जो कि क्या होता है डाइजेशन, मैं आपको शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दूँगी। And next we are going to start the digestion topic from the next video. Okay, digestion होता है the process of conversion of the converting food, the complex food into simplest food. जैसे कि आप खाना खाते हो तो बहुत सारे वैरायटी का आप खाना खाते हो, वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स फूड होता है, उसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करने को ही क्या कहते हैं, डाइजेशन कहते हैं। ठीक है, तो डाइजेशन के अंदर ही सारी की सारी प्रोसेसेस हम पढ़ेंगे, जो कि होती है एब्जॉर्प्शन की भी, एसिमिलेशन की भी, इजेशन की भी। तो ये वन बाय वन पढ़ेंगे हम लोग। द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग, मैंने क्या बोला था, एक ऐसी प्रोसेस है, दिस इज द प्रोसेस, एक प्रक्रिया होती है, the process of converting, conversion की होती है प्रोसेस, किसको कन्वर्ट करने की, कॉम्प्लेक्स फूड को यहाँ पे सिंपल फूड में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को कहते हैं डाइजेशन। ओके, सो ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि टू टाइप्स का डाइजेशन होता है। फर्स्ट होता है आपका फिजिकल डाइजेशन, नेक्स्ट होता है आपका chemical digestion. Very important thing जो मैंने आपको बताई है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है होलोजोइक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन में, आपको जरूर से जरूर हो सकेगा। तो मैं शॉर्ट्स में भी आपको DSSSB के यहाँ पे, अ, जो पी वाई क्यूज होते हैं वो भी प्रोवाइड कराऊँगी, जो कि होलोजोइक न्यूट्रिशन में फिर मैं आपको दिखाऊँगी भी। And the longest and the shortest process, autotrophic nutrition, इनके सारे एग्जाम्पल्स भी आपको प्रिपेयर होने चाहिए। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको करना है, आगे चलना है। ओके, सो हम नेक्स्ट में देखेंगे कि फिजिकल कैसे होता है डाइजेशन, कैसे आपके टीथ होते हैं, डेंटल फॉर्मूला क्या होता है, आपके टीथ किस टाइप के होते हैं, टीथ को हमने किन किन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, रूट, नेक, क्राउन किस तरीके से होता है, डेंटल फॉर्मूला क्या होता है ना, ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। So that's it for the today. Thank you and bye bye. Don't forget to subscribe.